हेलो दोस्तों, आपका हमारे इस चैनल में स्वागत है। आज हम अपनी इस वीडियो में बात करेंगे 4G और 5G से रिलेटेड 10 डिफरेंसेस के बारे में। जो लोग नहीं जानते हैं इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और 4G, 5G, 3G से रिलेटेड जितने भी रिलेटेड वीडियोस हैं उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, वहाँ पर जाइए और उन क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के हमारे टेन टॉपिक्स हैं। 4G क्या है, 5G क्या है और 4G 5G की स्पीड में क्या डिफरेंसेस हैं, इनका इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, इन दोनों की 4G और 5G के बीच में जो लेटेंसी है वो क्या है, क्या डिफरेंस है लेटेंसी में, buffering, loading, network congestion, online gaming lag और क्लाउड गेमिंग क्या चीज़ है। ठीक है, तो चलिए जानते हैं। सबसे पहला हमारा पॉइंट है what is 4G। ठीक है, जैसे कि आप सभी जानते हैं 4G से मतलब है हमारा फोर्थ जनरेशन। जैसे 2G 3G को आप जानते ही होंगे। 2G 3G के बाद हमारा आया था 4G, जिसकी शुरुआत मोबाइल इंटरनेट से हुई थी, क्योंकि 2G 3G में जो डेटा स्पीड थी वो रिक्वायरमेंट पूरी नहीं कर पा रही थी, जिसकी वजह से 4G को लाया गया। ठीक है, जो कि मोबाइल इंटरनेट कनेक्टिविटी के मामले में सबसे ज़्यादा उन्नत तकनीक है। ठीक है, आज देश की सभी telecom company 4G service provide करा रही हैं, जिसके चलते जितने भी स्मार्टफोन्स हैं पर कंप्यूटर जैसे कि कार्य को संभव किया जा रहा है। ठीक है, उसी तरीके से 5G के लिए, जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, 5G का मतलब है पांचवी जनरेशन यानी फिफ्थ जनरेशन। यह प्रेजेंट 4G service का एडवांस वर्जन है, जिसमें 4G के सभी फीचर्स को डेवलप करके शामिल किया गया है। ठीक है, 5G super high frequency spectrum पर काम करेगा और स्मार्टफोन्स में 5G की स्पीड पर इंटरनेट चल सकेंगे, जिसके लिए क्वालकॉम तो आप जानते ही होंगे, क्वालकॉम, मीडियाटेक और बायोनिक जैसी टेक कंपनियों ने अपने चिपसेट व प्रोसेसर्स को भी लॉन्च कर दिया है। ठीक है, हमारा थर्ड पॉइंट है 4G and 5G speed. अगर हम 4G 5G speed की बात करें तो फोर 5G और 4G में जो पहला और सबसे बड़ा डिफरेंस है वह होगा इंटरनेट की स्पीड। फ़िलहाल 4G network पर मैक्सिमम आइडल स्पीड 100 Mbps देखी जाती है। वहीं 5G में अगर हम स्पीड की बात करें तो हम 10 Gbps देखने को मिलेगी। ओके, यानी 5G network 4G network की कंपैरिजन में 100 गुन मल्टीपल फास्टर होगा। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर। अगर स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो भारत पूरी दुनिया में सबसे बड़े मोबाइल बाज़ारों में से एक है।
अपने देश में तेज़ी से स्मार्टफोन यूजर्स की काउंटिंग बढ़ती जा रही है और सभी लोगों के पास इंटरनेट अवेलेबल है। आप जानते ही हैं तेज़ी से बढ़ते मोबाइल यूजर्स और इंटरनेट की बढ़ती खपत के हिसाब से मौजूदा जो हमारा 4G इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कमज़ोर पड़ता जा रहा है, जिसका असर मोबाइल सर्विस पे पड़ता जा रहा है, ठीक है। लेकिन 5G इंफ्रास्ट्रक्चर न केवल प्रेजेंट कंडीशंस को सुधारेगा बल्कि आने वाले फ्यूचर में भी करोड़ों लोगों को बोझ को झेल पाएगा, ठीक है। इससे नेक्स्ट पॉइंट हमारा लेटेंसी। लेटेंसी की बात करें तो सबसे पहले तो आपको लेटेंसी का मतलब बता दें कि जब आप किसी दोस्त को कोई मैसेज भेजते हैं तो आपके फ़ोन से मैसेज सेंड होने से लेने तक और उसके फ़ोन में मैसेज रिसीव होने तक के बीच का जो टाइम और समय होता है वो लेटेंसी में मापा जाता है, ठीक है। यह समय बेहद ही कम यानी मिली सेकेंड का होता है। जैसे कि 4G में लेटेंसी महसूस भी नहीं होती है, फील भी नहीं होती है, लेकिन 5G में यह कितनी तेज़ी होगी आप सोच सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा बफरिंग। जैसे कि कोई वीडियो प्ले करते हैं तो आप देखते होंगे शुरू होने से पहले वह सभी फ्रेम्स को एक लाइन में लगाती है, फिर उसके बाद चलती है, ठीक है। इसे बफरिंग कहा जाता है। जैसे कि आप देखते हैं वीडियो प्ले करते हैं, कभी-कभी क्या होता है वो राउंड राउंड सर्किल घूमता रहता है, ठीक है। ऑनलाइन वीडियोस देखने के दौरान जब यह वह बीच में रुकती है और चक्कर सा घूमता नजर आता है, वह नेटवर्क की कमजोरी को दर्शाता है। ओके, 5G के आने के बाद शायद बफरिंग सब भी आपकी जो हिस्ट्री है उसमें रहेगा नहीं, ठीक है। अगर हमारा नेक्स्ट पॉइंट है लोडिंग। लोडिंग की बात करें तो इंटरनेट पे कोई भी चीज़ सर्च करने के दौरान जैसे कि कीवर्ड को लिखकर एंटर किया जाता है और फिर जो पेज खुलकर सामने आता है, इसके बीच का कुछ समय लोडिंग में लगता है। 5G में मैं यह लोडिंग समय और भी कम हो जाएगा, यानी एंटर मारते रिजल्ट आपके सामने उपस्थित हो जाएगा। 4G LTE में लोडिंग हम देखें तो 20 मिली सेकेंड का समय बताया गया। अगर हम 5G में बात करें तो यह टाइम 2 मिली सेकेंड से भी कम होने का दावा है, ठीक है। नेटवर्क कंजेक्शन की तरफ देख रहे हैं, जैसे कि हमने ऊपर भी बताया कि तेईस में स्मार्टफोन यूजर्स और इंटरनेट यूजर्स तेज़ी से बढ़ रहे हैं। 4G स्पेक्ट्रम सीमित है और लगातार नए नए यूजर्स जुड़ने से एक ही नेटवर्क पर दबाव बढ़ता जा रहा है, ठीक है। फॉर एग्जांपल ले तो हम तो उदाहरण के तौर पर पहले जहां एक टावर पर पचास हज़ार लोगों के फ़ोन सिग्नल्स पक-, पकड़ते थे, वहीं उसी टावर पर एक डेढ़ लाख लोगों के फ़ोन्स को सिग्नल दिया जा रहा है। इस वजह से नेटवर्क कंजेशन बढ़ता जा रहा है। लेकिन 5G में यह सिचुएशन रिफ्रेश हो जाएगी और बिना रुकावट सेवा मिलती रहेगी। ठीक है, हमारा नाइन्थ पॉइंट है online gaming lag. Online gaming lag means जैसे कि आप पबजी तो आपने सुना ही होगा, जैसे कि आप खेलते भी हैं, कई बार ऐसा भी हुआ होगा कि आपने फायर का बटन दबाया लेकिन गेम में फायर थोड़ा देर बाद हुआ। ठीक है, यानी बटन दबाने से लेकर उसका रेस्पॉन्स मिलने के बीच का जो समय है वो गेम लैग कहलाता है। ठीक है, 4G की तुलना में 5G में यह लैग बेहद ही कम हो जाएगा, बहुत ही कम हो जाएगा। ऑनलाइन गेमिंग में यह टाइम माइक्रो सेकंड में देखा जाएगा। ओके, नेक्स्ट है हमारा पॉइंट क्लाउड गेमिंग। जैसे कि आप जानते हैं यूट्यूब से लेकर नेटफ्लिक्स हो गया, आपका अमेजन हो गया, अमेजन प्राइम, जैसे कि मिर्ज़ापुर शो देखते हैं आप अमेजन प्राइम पे, यह सब हम इंटरनेट के ज़रिए ऑनलाइन देखते हैं। लेकिन ज़रा सोचिए फिल्म की तरह ही गेम्स को भी ऑनलाइन स्ट्रीमिंग के ज़रिए खेला जाए तो कैसा होगा। ठीक है, 5G क्लाउड गेमिंग को आसान बना सकता है। 5G में ऐसा सफल हो तो आपको नए फ़ोन या कंप्यूटर में गेम ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा और न ही पी एस, एक्सबॉक्स और महंगे गेम्स को ख़रीदने की ज़रूरत होगी। ठीक है, तो ये थे हमारे आज के टेन पॉइंट्स जो आपको समझ में आ गए होंगे। ठीक है, और इससे रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और पास में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियोस आपको मिलता रहे। धन्यवाद।